हाई गाईज वेलकम बैक तो माई चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं शेयर करोंगी वहाँ का ट्रेंडी जो भी वहाँ पे स्टॉफ आया है वो आपके साथ आज मैं शेयर करने वाली हूँ तो वीडियो को एंग तक जरूर देखेगा मैं आटो में जा रही हूँ अगर आपको आप मेट्रो से भी जा सकते हैं वहाँ पे पिंक लाइन चलती है जो कि एजी लिए आपको मिल जाती है और चलिए चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नी किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा फ्रेंड्स यह था मैंने एंट्री करी थी गेट नंबर वन से तो यहां से अगर आप आते हैं तो इस तरह से आपको एंट्री मिलती है और काफी अच्छे से सिक्योरिटी भी थी वहाँ पे तो फ्रेंच सबसे पहले जब मैं यहाँ पे गई तो यहाँ पे यह थे कटेंस जो की थे 150 और वही उसी गेट से जब मैंने एंट्रो किया था तो यहाँ पे एरिंग्स की लगा रखते हैं उने जो की काफी ट्रेंडी-ट्रेंडी मुझे यहाँ पे लग रहे थे देखने में और इनका जो प्राइस था जो उपर लगे थे उनका प्राइस था 50 रुपीज और जो नी मिलते हैं यह जो इस पे कुछ लिखा हुआ था और काफी ट्रेंडी लग रहे थे मुझे यह 50 रुपीज के थे खाली 50 रुपीज के साब से काफी अच्छे थे बेप्स भी लिखा हुआ था इस टाइप के ट्रेंडी एरिंग्स मैंने देखी उसके बाद आप थोड़ा सा औ आगे मैं गई तो वहां पे था ये जैसे कि आपको सरोजनी नगर में जो मिल जाता है कॉस्मेटिक लोकल वाला 50-50 रुपीज का ये स्कुछ भी आप ले सकते हैं आगे जो भी रखा हो तो 50 रुपीज में था और ये नेल पेंट्स फगेरा भी थे तो अगर आप पर्चेस क करने चाहते हैं ठीक ठाक होते हैं वैसे मेक अप ठीक लग रहे थे मुझे भी देखने में उसके बद गाइस उसी लेन में आगे चलके यहां पे थी कुर्ती जो की काफी अच्छी लग रही थी मुझे इनका रेट वैसे 200 था बट इनोंने 150 में लगा रही थी और 150 के हिसाब काफी अच्छी कुर्ती कलेक्शन थी यह मुझे ठीक लग रही थी बट मुझे होड़ साइस का इश्यू लग रहा था तो और भी बाकी मैं देख रही थी तो 150 के हिसाब से क्वालेटी काफी अच्छी थी और कुर्ती की 150 में आपको क्या मिलता है कुछ भी मिलता है पड़ अच्छी स्टाइल की आपको कुर्ती 150 में मिल रही थी जिनका कपड़ा भी कॉटन प्यॉर कॉटन था यह और प्लाजो भी थे इनके साथ अगर आप प्लाजो लेना चाहते तो प्लाजो भी ले सकते हैं वो उसका आपको 150 अलग से पे करना पड़ता है और यहां पे 100 क्रॉप्स थे क्रॉप टॉप्स जैसे आजकल चल रहे हैं क्रॉप टॉप सी चल रहे हैं और यह थे फ्रेंट्स नाइट सूट जैसे आप पैंते लग शॉर्ट्स वगेरा और उपर समें स्वैगेडी थी यह भी 200 रुपीस में पेर था का अच्छी कलेक्शन थी कॉटन कपड़े की कॉलिटी अच्छी लग रही थी मुझे तो 200 की अच्छी रेंज में आपको ही मिल रहा था प्रिंटिट और अलग-अलग प्लें स्टाइल में भी थे और प्रिंटिट भी थे अच्छी थे उसके बाद फिर हम थोड़ा और आगे गए यहां पे जस्ट लेडी कर के एक शोरूम है जहां पे आपको अंडर कार्मेंट्स आपको किसी भी तरह की वो मिल जाएंगी और भी काफे सारी चीज़ें हां पे मिलती हैं आपको तो फ्रेंट्स काफी धूप थी कर्मी ओरी थी दिन के टाइम पे और भीड भी भी बहुत हो रही थी उस ताइम पे दि पे लिए जिसे फ्रॉक स्टाइल की होती है ना फ्रॉक स्टाइल में लॉंग पूरी फ्लोर लैंप की गुर्ती थी और इसमें भी काफी सारे आपको कलर्स मिल जाते हैं दिखिए सुन्दर सुन्दर कुर्ती थी टूफिटी की और अलग-अलग डिजाइन की थी जो की यह भी काफी अच्छी लग रही थी और यहां पे थे फ्रेंट्स फिफ्टी रुपीज के टॉप्स बड़ आप ले सकते हैं और यहां पे भी कॉर्णर में जस्ट लेडी या जो शोरूम है उसके साथ में यह एरिंस लगाते हैं भीया यह भी कलेक्शन के पास काफी अच्छी थी और इनका भी प्राइस काफी कम था मुझी यह परल वाले अच्छे लग रहे थे मैंने उनसे बॉला भी को भी खाने के लिए बाकी इनका जो रेट था वो 50 रुपीज था उपर वाले और नीचे जो वो 30 रुपीज के थे तो काफी अच्छी कलेक्शन आपको मिल जाती हैं पे एरिंग्स की भी और यहां पे थे यह पैंट्स बूद कर्ट पैंट्स जो होती हैं उसकी वराइटीज यहां पे काफी अच्छी देखने को मिल रही थी देखिए कलरफुल टैंट्स भी थी रेड ब्लाक ब्लू और 200 इनका प्राइस था यह डांग्रीज अगर आप डांग्रीज स्वियर करते हैं तो डैनियम की डांग्रीज थी इनका जो प्राइस था वो था 250 तो आप यह पर्चेस कर सकते हैं अगर आपको इस टाइप के पसंद है और फ्रेंट्स उसके बाद यह मुझे अच्छे लग रहे थी डैनियम की शर्ट्स इनका जो प्राइस था यह था 100 रुपीस 100 रुपीस में अच्छी खासी शर्ट आपको मिल रही थी और अगर आप व यह थी चुल्पीस खासी होगा जो लिए अच्छी यह थी यह थी काफी ट्रेंडी टॉप्स मुझे आपे दिख रहे थे यह थे एक टॉप मुझे काफी पसंद आया था इसको प्राइस बोल रहे थे थे थी हंड़र बोल रहे थे बट वह तो आपको पताई ही कम कर लेते है तो 200 में मुझे दे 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 बर्ट थोड़ा मुझे लग रहा था जैसे थोड़ा मुझे टाइट आएगा और इसमें साइज इस पी उरके बास एवेलेबल नहीं थे उसके बाद ये थी फ्रेंट्स अगर आप घर में टी-शिर्ट्स पैमते हैं तो ये 100-100 रुपीस की टी-शि जिनका स्टफ काफी अच्छा था और इसमें काफी सारे प्रेंट्स मुझे देखने को मिल रहे थे अच्छे-ची कलेक्शन थी और अच्छे-च्छे टॉप थी ये 100 रुपीस के घर पे आप पैन सकते हैं स्टाइब की टी-शिर्ट्स और काफी अच्छी रखती हैं प्रें काफी सारी वराइटीस यहाँ पर देखने को मिल रहे थी और कॉल फुल भी थी ड्राउन ब्लाएक काफी सारी और यह जो बैटस थी यह आप ड्रैस यस्में लगा सके हैं और बाकि पैंट्स की जो जीन्स हम पाँने डेनिम समें लगाने के लिए वैट्स की इस में पाफे स क्लेक्शन और शिरेगा यह काफी अच्छी क्लेक्शन मुझे लग रही थी देखने को तो आपिस ब्लाजो गर अब सूट करते हैं और उनके सब प्लाजों पर चिस करना चाहते हैं तो यह सार रूपीज के प्लाजों थे यह Бिल जू की काफी सारे कलर्स थे उसमें आपको जो तो इनका प्राइस था था 200 रुपीज, 200 रुपीज की यह जीन्स टैनिम थी, अगर आपका साइज मैजर करके आप यहां से प्रचेस कर सकते हैं, इसमें भी काफिस आरे कलर्स थे, लाइट शेट भी थे, डार्क शेट भी थे, तो मैं यहां पे ब्लैक वाली जीन्स देख रह आरे थी, और यहां पे बूट कर स्टाइल की जीन्स भी काफिस आ रही थी, उसकी बलफेंट्स हम देख रहे थे कुर्टीज, जैसे की रक्षबंदन भी आ रहा है, तो कुर्टीज भी आप देख सकते हैं, कुर्टीज की काभी सारी कलेक्शन यहां पे थी, 350 रेट था इनक और यहां प्राइट कलर की थेट कुर्टी, तो यह देखी, यह ओफेट कलर की थेट कुर्टी थी, इसका प्राइस था, 350 रुपीज, काफी सॉफ्ट कपड़ा था इसका, और इसमें यह यह कलर था, पिंक वाला, गाजरी पिंक, यह कलर भी काफी अच्छा लग था, इसका जो रेट था, 350 रुपीज, फिक्स रेट जो होता है, यहां पर सरोजनी नगर में, इसमें काफी सारे कलर्स यहां पर लगे हुए थे, जो की काफी सुन्दर लग रहे थे, उसके बाद फ्रेंड्स यह थी, जो एंटीक जूलरी सम लेते हैं, पर्चेस करते हैं, जो सूट व यही ट्राइ करके देख रही थी, यही काफी अच्छा लग रहा था, उसकी बाद फ्रेंड्स यहां पर और भी एथनिक वेर्स काफी लगे होए थे, सरोजनी नगर में, जो की फिक्स रेट के थे, 350 रुपीज की यह कुर्थीज थी, इनमें भी काफी सारे आपको कलर्स, काफी अच्छी कलेक्शन आ रखी थी, तो अगर आप इस ताइप के कुर्थीज करना चाते हैं, तो आप देख सकते हैं, 350 रुपीज के आपको मिल जाती है, काफी सारी वराइटीज थी अच्छी थी, और यह अच्छा था, उसकी बद फ्रेंट उसी लेन में आगे चाके य 700 पूल रहे थे extension का rate, बट वो 200 में आपको दे दिंगे, तो अगर आप hair extension भी पर्चेस करना चाते हैं, तो वो भी आप यहां से पर्चेस रह सकते हैं, यह थी पंच शील करके एक शॉप थी, वहां पे लगा हुआ था, उसके बाद यहां पे 100 रुपीज की टॉप्स लगे ह भी लगे थे उसमें, काफी अलग-अलग टाइप के लगे हुए थे, long, short, fair friends, आगे जाके यहां पे थे यह hand purse, जो आजकल चल रहे हैं, तो यहां पे अलग-अलग वराइटी के पर्स थे, जिनका 400, 350, 250 रेट था, और यह कफ्तान स्टाइल में मैंने कुर्टीज देकी वहा स्टाइल में, तो अगर आप इस टाइप कर भी पर्चेस करना चाते तो इस टाइप कर भी आप पर्चेस कर सकते हैं, उसकी बद फ्रेंट्स यहां पे थे, घर पे जो हम शौट्स पैंगते हैं, और यह काफी सॉफ्ट कपड़े में 100-100 रूपीज में आपे मिल रहे थे, औ वो भी काफी सॉफ्ट कपड़े में थे, उसके बाद फ्रेंट्स यह थे हाँ पे साटन के नाइट वियर, नाइट सूट, जो कि आपको ऑनलाइन भी काफी दिख जाते हैं, और काफी कॉस्टली मिलते हैं, बट यहां पे जो इनका प्राइस था, वो था, फाइफ फिफ्ट में कॉटन के, उनका जो प्राइस था, वो था, फ्री फिफ्टी शॉट्स के साथ, और अगर वो ही चीज़ आप लोवर में लेते हो, तो आपको लोवर के साथ मिल रहा था, यहां पे फोर फिफ्टी का, चुकि यह फिक्स प्राइस थे, बट इनकी क्वालिटी काफी अच् थे, उनका जो रेट था, वो 500 बोल रहे थे, 350 में दे रहे थे, फाइफ सीटर जो सोफा होता है, उसके भी इनके पास कवर्स थे, उसी के साथ में एक पिक्सी के सामने एक शॉप ती यहां पे पर्स की, जो की यहां पे इनोने फिक्स रेट पे कर रखा था, 350 में, आप कोई पर्स पिक कर सकते हैं, बड़ा छोटा, बड़े बड़े हैंट पैग भी थे, और जो छोटे आज के प्लचे चल रहे हैं, वो भी थे, उनका भी रेट 350 था, तो 350 में यह फिक्स थे, और यह था फ्रेंट्स, आज कर लेटेस कलेक्शन इस टाइप की आर यहां पे, और यह ट आट पे ऑनलाइन भी सर्च करी थी, तो काफी महेंगी मुझे मिली थी, मिल रही थी उसमें भी, तो यहां पे इन्होंने रेट 600 बोला था, जो की यह आपको पता ही है से रोजनी का अगर मार्केट में तो कम करी लेते हैं, तो कम करी लिंगे उसका तो, उसके बाद यह एक जोलरी की इंसंस, जहां पे इंसंस का शोरू में, वहां पे जोलरी की कलेक्शन का एक पूरा वो है, यहां पे काफी सरे आपको नेक्स सेट वगेरा, और यह सब जो इनका रेंज थी, 350 की रेंज थी, नेक्स सेट वगेरा, उसके साथ एरिंग्स भी थे, और यह जो एरिंग इसके वेस्ट के हिसाब से आप ले सकते हैं मेजर करके तो यहां पर काफिस हैं इनके पस कलेक्शन थी जीन्स की यह भी इंसेंस वाली ही लेन है जहां पर इंसेंस का शोरूम है उसी लेन में यह उसकी बाद यह हम कुछ कुर्तीस यहां पर देख रहे थे जो की मुझे अच्छा था यह लोगाले का यह पंद्रा सो रोपे का पूरा सैट था और यह सबसे लास्ट वाली लेन है जहां पर सब जीवंडी लगती है उसी लेन में यहां पर आपको काफी सारी वराइटीस और ड्रेस भी मिल जाएंगी और डुपट्टास भी मिल जाएंगी यह 150 के काफे ब्लू जाएंगी और रेट काफे रीजनिबल थी है हम Aosc Catch A में अच्छा लग रहा था तो यह मैंने पच्छेज भी कर लिया थी और यह सूट सेТ के भी काफ़ाइची वराइटीस आपको मिल जाएंगी moments तो आप इस तरह के पहनते हैं तो आप यहां से परचेस कर सकते हैं काफी कम रेट पर आपको मिल जाता है यह पाबो मार्कित में एक शॉप थी जहां पर आपको हर आइटम सो रुपे में मिल जाएगा यहां पर काफी सारी चीजे अंदर थी टॉपस वगेरा काफी सारी लगे हुए थी 100 रुपीस में आपको मिल जाएगे तो फ्रेंट्स यह था मेरा आज का वीडियो होग कि आपको पसंद आया होगा अच्छा लगा होगा तो एक लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा फ्रेंट्स इसका मैं नेक्स आपको वीडियो ब बयाएब